Current affairs through MCQs October 2023 और ये है हमारा part four. Okay, ILIOS IAS आपको हर महीने की free of cost monthly magazine provide करता है, जो आपको हमारे Telegram Channel ILIOS IAS पर मिलती है। आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका डेमो है। तो इस तरीके से आपको पॉइंट वाइज फॉर्मेट में मिलता है। आप एक बार इस मैगजीन को पढ़कर अपने क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करिए और आपको पता चलेगा कि ये मैगजीन कितनी बेनिफिशियल है। ओके, सो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है प्रधानमंत्री अनुसू-, अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना के बारे में। तो सबसे पहले हर बार की तरह हम इस स्कीम के बारे में जानेंगे। ये इम्प्लीमेंटेड हो रखी है 2021-2022 से, बट ये मर्ज कर कर बनाई गई है तीन सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स के द्वारा। अब वो तीन सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम कौन सी है? Pradhan Mantri Adarsh Gram Yojana, okay, special central assistance to scheduled caste sub plan, Babu Jagjivan Ram Chhatrawas Yojana. Okay, अब इसका एम क्या है? प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना का जो एम है कि हमें पॉवर्टी को कम करना है अमंग एससी कम्युनिटी, जो शेड्यूल्ड कास्ट कम्युनिटीज़ हैं उनमें पॉवर्टी कम करनी है। अब वो हम पॉवर्टी कम कैसे करेंगे? उसमें एम्प्लॉयमेंट बढ़ा के, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ा के, स्किल डेवलपमेंट करके और उनके बीच में इनकम जनरेट कर कर। तो याद रखना इसका बेसिक एम क्या है, पॉवर्टी कम करना शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के बीच में। डन। तो अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, What are the three centrally sponsored schemes merged to form Pradhan Mantri Anusuchit Jati Abhyuday Yojana? तो पहला ऑप्शन है प्रधानमंत्री आवास। ओके, हमें इन तीनों में से तीन बतानी है, ठीक है। तो जनधन योजना तो हमने पढ़ा नहीं कि ऐसा कुछ है, आयुष्मान भारत ये भी नहीं था, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना ये है, central special central assistance to schedule caste sub plan ये भी है, और बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना ये भी है। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपको गवर्नमेंट इनिशिएटिव October 2023 की मैगजीन में मिलेगा, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है हमारे Telegram Channel पर, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में। डन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the primary objective of cognitive computing? Okay, तो कॉग्निटिव कंप्यूटिंग क्या है? कॉग्निटिव कंप्यूटिंग सिमुलेट करता है जो ह्यूमन का थॉट प्रोसेस होता है किसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में, जहाँ पर आंसर्स जो हैं वो अनसर्टेन होते हैं। कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसमें हम कोई भी एक ऑप्शन नहीं चूज़ कर सकते हैं, दोनों हमें बराबर लगते हैं, तो उस चीज़ को स्टिमुलेट करता है बिल्कुल ह्यूमंस की तरह कॉग्निटिव कंप्यूटिंग। अब इसका एम क्या है? मिमिक करना, जैसे कि हम ह्यूमंस करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से मिमिक करना the way ह्यूमन ब्रेन वर्क्स, जैसे हमारे इंसानों का दिमाग काम करता है उसी तरीके से मिमिक करना, बिल्कुल सेम उसी तरीके से चीज़ें करना, इंटेलिजेंट सिस्टम को क्रिएट करना और जो सेम डिसीजंस ले जैसे कि ह्यूमन लेता। ओके, तो इसको बोलेंगे कॉग्निटिव कंप्यूटिंग, यानी कि इंसानी दिमागों को बिल्कुल कॉपी कर कर उसी तरीके से उस सिचुएशन में डिसीजन लेना जैसे एक इंसान लेता। तो अब इसमें हम क्या क्या इंकॉर्पोरेट करेंगे? ऑब्वियसली हमें इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंकॉर्पोरेट करना पड़ेगा, एक्सपर्ट का सिस्टम इंकॉर्पोरेट करना पड़ेगा, कुछ न्यूरल नेटवर्क्स जो हैं उन्हें, मशीन लर्निंग को, डीप लर्निंग को, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग एनएलपी जिसका शॉर्ट फॉर्म है, स्पीच रिकॉग्निशन को, ऑब्जेक्ट रिकॉग्निशन और रोबोटिक्स, ये सब हमें कॉग्निटिव कंप्यूटिंग को इनकॉर्पोरेट करने में लगेंगे। अब देखते हैं इसका एप्लीकेशन क्या-क्या हो सकता है। इसका एप्लीकेशन लॉजिस्टिक्स में हो सकता है, कुछ डिसीजन जो है कि अगर कुछ इंपॉर्टेंट है और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है तो उनमें से क्या चुनेगा अगर एक इंसान चुनता तो। रिटेल बिजनेस में हो सकता है अगर हम क-, सीधा कंप्यूटर को रख दे रिटेल में बेचने के लिए। ओके, साइबर सिक्योरिटी में, हेल्थ केयर में, एजुकेशन में, बैंकिंग एंड फाइनेंस में, तो सब इन सब जगह पे हमारा जो कॉग्निटिव कंप्यूटिंग है वो यूज़ हो सकता है। तो क्वेश्चन देखते हैं, what is the primary objective of cognitive computing? Replicate human emotions, stimulate the human thought process in complex situations. ये है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में ह्यूमन क्या सोचता है, उसका थॉट प्रोसेस क्या होता है, सेम उसी चीज़ को सोचना। ओके, ये है हमारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी पोर्शन में October 2023 की मैगजीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोजेक्ट उद्भव के बारे में, तो पढ़ते हैं। तो प्रोजेक्ट उद्भव ये क्या है? ये स्टडी ऑफ इवोल्यूशन है इंडियन मिलिट्री सिस्टम का, उसकी स्ट्रेटेजी, स्ट्रैटेजिक थॉट और स्टेट क्राफ्ट के बारे में। ठीक है, तो हुआ क्या, ये एक कोलैबोरेटिव प्रोसेस है किस किस के बीच में, इंडियन आर्मी के बीच में और United Service Institution of India के बीच में। इन दोनों ने मिलकर ये एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, प्रोजेक्ट उद्भव। अब इसका ऑब्जेक्ट क्या है कि सिंथेसाइज करना एंशिएंट विजडम को जो पुराने टाइम पे हमारे पास थी, कंटेम्प्रेरी मिलिट्री प्रैक्टिसेस के संग, यानी कि जो एंशिएंट टाइम पे हमारे पास मिलिट्री स्ट्रैटेजी थी उस चीज़ को आज के टाइम के मिलिट्री प्रोसेस के साथ सिंथेसाइज करना, यानी कि मर्ज करना, उसमें से जो बेटर चीज़ें हैं वो आज के टाइम पे डाल देना। ओके, अब इससे हुआ क्या है, इससे अटेंशन हुआ है कुन किन किन चीज़ों पे, ancient Indian knowledge system related to warfare, जिसमें हमारे पास चाणक्य की अर्थशास्त्र आ जाती है, जिसमें strategic partnership, diplomacy, soft power के बारे में बात की गई है। तो चाणक्य की अर्थशास्त्र में हमें इन सब बातों का विवरण मिलता है। और तिरुकुरल की बुक और एक तिरुकुरल बुक है जो एथिकल कंडक्ट एंड वॉरफेयर के बारे में बोलती है। ओके, तिरुकुरल एक तमिल टेक्स्ट है जिसको तिरुवल्लुवा ने लिखा था। डन। तो इसमें हमारे दो बुक्स का मेंशन होता है, एक चाणक्य की अर्थशास्त्र और एक तिरुवल्लुवा की तिरुकुरल बुक। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, who is the author of Thirukkural, जो हमने बुक की बात की थी। One of the ancient text referred text referenced by Project Udbhav. तो ये बुक किसने लिखी थी? तिरुवल्लुवर ने। ओके, ये आपको सिक्योरिटी एंड डिफेंस सेक्शन में October 2023 की मैगजीन में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन टेलीग्राम का, ओ सॉरी, लिंक जो है वो हमारे डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है लाकाडोंग टर्मरिक के बारे में। ठीक है, तो हम देखते हैं लाकाडोंग टर्मरिक। सायु, सायु क्या है? सायु इस वुमेन का नाम है जिन्हें अभी हाल ही में पद्मश्री अवार्ड मिला था और इनको टर्मरिक ट्रिनिटी कहा जाता है। ठीक है, इनको सायु को टर्मरिक ट्रिनिटी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इनके काम के बारे में जो उन्होंने मेघालय में किया है लाकाडोंग टर्मरिक को लेके, ये हमारी लाकाडोंग टर्मरिक, टर्मरिक बोले तो हल्दी, डन। सो लाकाडोंग टर्मरिक जो है ब्लैक एलुवियल सॉइल में कल्टीवेट की जाती है और ये जैंतिया हिल्स में मेजरली उगाई जाती है मानसून के टाइम पे। ठीक है, इसकी हाई पोटेंसी होती है, इसमें थ्री टाइम्स ज़्यादा कुरकुमीन होता है एक रेगुलर टर्मरिक से, इस वजह से ये काफ़ी अलग है। ओके, और इसी जो लाकाडोंग टर्मरिक है one district one product scheme के अंदर इसको लाया गया है वेस्ट जैंतिया हिल डिस्ट्रिक्ट में। तो मेघालय में एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है वेस्ट जैंतिया हिल डिस्ट्रिक्ट, उसमें वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंदर हम लाकाडोंग टर्मरिक को लेकर आए हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, Lakadong turmeric is primary cultivated in Western Ghat region. बिल्कुल भी नहीं, हमने अभी कहाँ पढ़ा, ये कहाँ है? मेघालय में। Lakadong turmeric is cultivated in laterite soil, नहीं, हमने क्या पढ़ा, ये ब्लैक एलुवियल सॉइल में उगाई जाती है। Lakadong turmeric is known for high potency, बिल्कुल correct, containing three times more curcumin than regular turmeric, ये है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा सही? स्टेटमेंट वन इज करेक्ट नहीं, स्टेटमेंट टू इज करेक्ट नहीं, स्टेटमेंट थ्री इज करेक्ट, ये हो गया सी ऑप्शन आपका करेक्ट। ये आपको environment and geography section October 2023 की मैगजीन में मिलेगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, विच कम्युनिटीज प्राइमरी इन्वॉल्व, किसके रिगार्डिंग बात हो रही है? छेडी बूटा सारी के बारे में। हुआ क्या, अभी तमिलनाडु के कुछ दो प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है, जिसमें से पहला है जादेरी नामाकट्टी। अभी जादेरी नामाकट्टी क्या है, ये क्ले की स्टिक्स होती हैं। ठीक है, ये क्ले की स्टिक्स होती हैं, कुछ इस तरह दिखती हैं, जिनका बहुत ही ज़्यादा स्मूथ टेक्सचर होता है और ये फिंगर्स की तरह बहुत ज़्यादा शेप में रहती हैं।
अब ये किस वजह से काम आती है? ये फोर हेड जो हमारी मूर्तियाँ होती हैं उनका फोर हेड बनाने में या फिर मेंस में, ठीक है, टेंपल के जो एलिफेंट्स होते हैं उसको बनाने में काम आती है। इसमें रिच डिपॉजिट होता है हाइड्रस सिलिकेट मिनरल का, जिस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको जीआई टैग मिला है। और ये प्रोसेस होती है बिल्कुल फाइन ग्रेन्ड क्ले में, यानी कि इसकी जो क्ले होती है वो बहुत ही ज़्यादा फाइन होती है, तो जिसकी वजह से जो आइडल्स यानी मूर्तियाँ बनती हैं वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत और फाइन बनती हैं। इसको ये डिपेंड होती है एम्पल सनलाइट पर, इसको सनलाइट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है सूखने के लिए। इसमें क्लाइमेटिक कंडीशंस जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा क्रूशियल होते हैं मैन्युफैक्चरिंग के प्रोसेस के टाइम पर। ओके, अब हम देखते हैं चेडी बूटा साड़ी के बारे में, जिसके बारे में हमने पीछे क्वेश्चन देखा था। ये एक हैंडलूम साड़ी है छेदी बूटा डिज़ाइन में और ये सिल्क और कॉटन मिक्स फैब्रिक में आती है। छेदी बूटा कंबाइंस तमिल वर्ड छेदी, छेदी का मतलब होता है प्लांट और बूटा का मतलब होता है रिपीटेड मोटिव और डिज़ाइन। ठीक है, तो यानी कि प्लांट्स का जो है, जैसे हम इसमें देखेंगे तो प्लांट्स के ही रिपीटेड डिज़ाइंस आपको इसमें मिलेंगे, तो इस वजह से साड़ी का नाम है छेदी बूटा साड़ी। ओके, ये फीचर आइकनिक प्लांट, इसमें प्लांट्स जो है फीचर होते हैं, मोटिव होते हैं और इंट्रिकेट वोवन बॉर्डर होता है इसमें बहुत खूबसूरत, और इसमें पल्लू के डिज़ाइन भी बहुत खूबसूरत होते हैं। ये जो है ये सौराष्ट्र कम्युनिटी के द्वारा इसको बनाया जाता है, वोवन किया जाता है। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन क्या है, which community is primary involve in the weaving of Chedi Butta sari, जिसको अभी D I G I tag मिला है हमारा तमिलनाडु से। तो ऑप्शंस हैं ब्राह्मण, सौराष्ट्र कम्युनिटी, तो I think हमें हमारा आंसर मिल गया है, तो ये सौराष्ट्र कम्युनिटी के द्वारा बनाई जाती है और ये आपको environment and geography section October 2023 में मिलेगी। Thank you so much, keep learning, keep smiling, और हमारे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ओके।